मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट्स आज हम अपनी मैथ्स की क्लास में न्यू टॉपिक पढ़ने वाले हैं Multiplication ऑफ Fractions. Fractions का मल्टीप्लिकेशन। तो हमने प्रीवियस क्लास में क्या क्या पढ़ लिया था? फ्रैक्शंस को ऐड किस तरीके से करते हैं, सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, कौन से लाइक फ्रैक्शंस हैं, कौन से अनलाइक फ्रैक्शंस हैं, तो ये सारे टर्म्स आपके क्लियर हो चुके होंगे। आज हम पढ़ेंगे फ्रैक्शंस का मल्टीप्लिकेशन। करें कि किस तरीके से मल्टी फ्रैक्शंस का मल्टीप्लिकेशन किया जाता है। जैसे आपको फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है three upon five multiply two upon five. आपको एक फ्रैक्शन है थ्री अपॉन फाइव और दूसरा फ्रैक्शन है टू अपॉन फाइव। आपको इन दोनों नंबर्स का क्या करना है? मल्टीप्लाई। क्या करना है इन दोनों फ्रैक्शंस का? मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? जस्ट आपको न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देना है और डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर से। तो थ्री का मल्टीप्लाई टू में कर देंगे और फाइव का मल्टीप्लाई फाइव में कर देंगे, तो क्या आ जाएगा answer? Six upon twenty five. Easy है ना मल्टीप्लाई करना? जैसे आप सिंपली मल्टीप्लाई करते हैं न्यूमरेटर का न्यूमरेटर के साथ, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर के साथ, और आंसर आ गया आपका six upon twenty five. Next question, four upon nine multiply by fourteen. Four upon nine, अब यहाँ पर आप ओनली न्यूमरेटर देख रहे हैं, डिनोमिनेटर नहीं है। जब तो फोर अपॉन नाइन तो यही लिखा रहेगा। अब जब इसके नीचे डिनोमिनेटर नहीं है तो मैंने आपको बताया था कि नंबर्स के नीचे अगर डिनोमिनेटर नहीं होता है तो हम डिनोमिनेटर क्या मान लेते हैं? वन। क्या मान लेते हैं? वन। तो फोर्टीन के नीचे क्या लगा लेंगे हम? वन। क्या लगा लेंगे? वन। तो फोर का मल्टीप्लाई फोर्टीन में कर देंगे और नाइन का मल्टीप्लाई वन में कर देंगे। तीन फोर जा फिफ्टी सिक्स और नाइन वन जा नाइन। तो इस तरीके से हम फ्रैक्शंस का मल्टीप्लिकेशन करते हैं। अब हम आपकी कुछ बुक्स के क्वेश्चंस देखते हैं कि आपकी बुक में जो क्वेश्चंस दिए हैं उनको हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो आप फटाफट से जाइए और अपनी बुक में Exercise 4.3 ओपन कर लीजिए। अपनी बुक ओपन कर ली, सबने Exercise 4.3 निकाल ली ना। तो हम पहले Exercise 4.3 का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फाइंड द वैल्यू, आपको वैल्यू निकालनी है। अब इस तरीके के क्वेश्चन हम कैसे सॉल्व करेंगे? Three one five of two upon three. Of का मतलब भी क्या होता है? मल्टीप्लाई। ऑफ का मीन्स भी क्या होता है? मल्टीप्लाई। रखा है पहला question, three one five of two upon three. Of का मतलब होता है मल्टीप्लाई। क्या होता है ऑफ का मतलब? मल्टीप्लाई। मीन्स हम ऑफ को हटा के क्या लगाएंगे? पहले मल्टीप्लाई। जब ऑफ लगा हुआ है तो पहले हम ऑफ को हटाकर मल्टीप्लाई का साइन लगा लेंगे। तो कैसे लिखेंगे? Three one five multiply two upon three. Three one five multiply two upon three. अब हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे? कैसे करेंगे इसको सॉल्व?
हमने नीचे लगाया वन। तो हम ऐसे भी कर सकते हैं, न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई न्यूमरेटर में, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में। लेकिन न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई न्यूमरेटर में करने से पहले हम एक बात ध्यान रखेंगे, एक बात हम कर सकते हैं कि हम इस नंबर को पहले, हम इस फ्रैक्शन को क्या कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर सकते हैं, कर सकते हैं ना इसको। तो क्या करेंगे हम, थ्री से थ्री वन फाइव को हम डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे, थ्री से थ्री वन फाइव को डिवाइड। अब हमने थ्री से थ्री वन फाइव को डिवाइड किया। आप डायरेक्ट डिवाइड करना चाह जानते हैं, बहुत अच्छी बात है। डायरेक्ट डिवाइड देखो कितनी इजीली हो जाएगा। थ्री से थ्री वन फाइव को डिवाइड करूँ, वन बार जाएगा पहले थ्री, वन बार गया। अब हमने वन उतारा नीचे, वन उतारेंगे नीचे तो वन से थ्री तो जाएगा नहीं, थ्री से हम वन को तो डिवाइड कर नहीं पाएंगे, इसलिए क्या लगा देंगे, ज़ीरो। क्या लगा देंगे, ज़ीरो। फिर क्या उतारेंगे हम नीचे, फाइव। क्या उतारेंगे, फाइव। तो हमारा नीचे क्या हो गया, फिफ्टीन। अब थ्री से हम फिफ्टीन को डिवाइड कर सकते हैं ना, थ्री से फिफ्टीन को डिवाइड किया, क्या आया आंसर, फाइव। तो हमने जस्ट बिना डिवाइड करे भी इसको कट कर लिया ना। थ्री से हम थ्री वन फाइव को कट करेंगे तो क्या आएगा आंसर, वन जीरो फाइव। क्या आएगा, वन जीरो फाइव। अब वन जीरो फाइव तो क्या आ जाएगा, one zero five multiply by two. अब आप वन जीरो फाइव का टू में मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या आ जाएगा आंसर, टू हंड्रेड टेन। आप पहले इसका इसमें मल्टीप्लाई करते, फिर थ्री से डिवाइड करते, इससे बढ़िया तो हम पहले ही थ्री से डिवाइड कर लें। मल्टीप्लाई करने से पहले ही थ्री से डिवाइड कर लेंगे। तो हमने थ्री से थ्री वन फाइव को डिवाइड किया वन जीरो फाइव बार, और वन जीरो फाइव का मल्टीप्लाई किस में कर देंगे, टू में। और क्वेश्चन देखते है five zero four of four upon nine, five hundred four of four upon nine. तो ऑफ को हटा के क्या लगाएंगे, मल्टीप्लाई का साइन। क्या लगाएंगे, मल्टीप्लाई का साइन। नाउ अब ये नाइन यहाँ पर डिवाइड में है ना, तो हम पहले ऐसे लिख लेंगे five zero four multiply by four, numerator का मल्टीप्लाई न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर में। नाइन का वन में मल्टीप्लाई करेंगे नाइन। ठीक है, इतना आ गया हमारा। अब नाइन से हमने फाइव जीरो फोर को क्या किया, डिवाइड किया। नाइन से फाइव जीरो फोर को डिवाइड किया। डायरेक्ट डिवाइड करना सीखिए। अब आप बड़ी क्लासेस में आ गए, ये नहीं कि हमेशा हर बार डिवाइड का साइन बनाए तभी जाके डिवाइड कर पाएँ। डायरेक्ट डिवाइड करने की कोशिश करिए। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, जितनी ज़्यादा डायरेक्ट डिवाइड करने की प्रैक्टिस करेंगे, उतना अच्छा आपका इम्प्रूव होगा। तो अब आपने नाइन से फाइव जीरो फोर को डिवाइड किया। जस्ट कैसे देखना है, नाइन से फाइव डिवाइड, नाइन से फाइव को डिवाइड करेंगे नहीं होगा, तो हम क्या उतारेंगे नीचे, जीरो। क्या उतारेंगे उसके बाद जीरो है ना, तो हमने नीचे जीरो उतारा। अब नाइन से फिफ्टी को डिवाइड करेंगे, नाइन से फिफ्टी तो जाएगा नहीं, लेकिन नाइन से नाइन फाइव सा फोर्टी फाइव होते हैं, नाइन फाइव सा फोर्टी फाइव, तो फाइव बार चला गया और फाइव रिमाइंडर बचा।
अब फाइव रिमाइंडर बचा, अब फाइव रिमाइंडर बचा तो आपका फाइव रिमाइंडर बच गया। अब फाइव और ये फोर उतार लेंगे नीचे तो क्या हो गया? फिफ्टी फोर नाइन से फिफ्टी फोर को डिवाइड करेंगे, क्या आएगा आंसर? सिक्स। क्या आएगा? सिक्स। तो नाइन से हमने फाइव ज़ीरो फोर को डिवाइड किया, आंसर आया फिफ्टी सिक्स। नेक्स्ट हम क्या करेंगे? फिफ्टी सिक्स का फोर में मल्टीप्लाई कर लेंगे। आप डिवाइड करके भी दिखा सकती हूँ मैं आपको, देखो डिवाइड करके भी दिखाऊँ, आंसर वही आएगा। नाइन से five four, five zero four को डिवाइड किया, फाइव बार कितना गया? फोर्टी फाइव, फाइव रिमाइंडर बचा फिफ्टी फोर। अब फाइव से फिफ्टी फोर को डिवाइड करेंगे सिक्स बार, फिफ्टी फोर कंप्लीट डिवाइड हो गया। हो गया ना। नाइन से फाइव जीरो फोर को हमने डिवाइड किया, क्या आया आंसर? फिफ्टी सिक्स। अब फिफ्टी सिक्स का मल्टीप्लाई फोर में कर लेंगे, आ जाएगा आंसर टू टू फोर। तो आपको समझ में आ गए ऑफ वाले क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करने हैं। आपको बस ऑफ को हटाकर मल्टीप्लाई का साइन लगाना है और जिस तरीके से हम फ्रैक्शंस का मल्टीप्लाई करते हैं उसी तरीके से हम फ्रैक्शंस का मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब हम Exercise 4.3 का क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर टू कैसे सॉल्व होगा। तो सबने अपनी बुक खोल रखी है ना, अब आप उसमें क्वेश्चन नंबर टू देखिए। देखिए ये है आपका क्वेश्चन नंबर टू। क्या है question number two? Upon five multiply blank equal to fourteen upon five. तो आपको इस ब्लैंक को फिल करना है। क्या करना है? इस ब्लैंक को फिल। क्या यहाँ पर क्या आएगा? देखो टू अपॉन फाइव लिखा हुआ है फाइव। अब आप ये देख रहे हैं यहाँ भी डिनोमिनेटर फाइव है, यहाँ भी डिनोमिनेटर फाइव है, मीन्स यहाँ पर डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं है। जो हमें करना है वो न्यूमरेटर ही तो ऊपर लाना है कि न्यूमरेटर की प्लेस पे यहाँ पर क्या है। तो देखो टू का मल्टीप्लाई हम किस में करें, टू का मल्टीप्लाई हम किस में करें कि फोर्टीन आ जाए। टेबल आपको लर्न है ना कि टू का मल्टीप्लाई मैं किस में करूँ कि फोर्टीन आ जाए। तो टू सेवन जा फोर्टीन, टू सेवन जा फोर्टीन, तो यहाँ पर आ गया सेवन। ब्लैंक वाली स्पेस में क्या आ गया? सेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, four upon five multiply by five equal to blank. आपको फोर अपॉन नाइन का मल्टीप्लाई फाइव में करना है। जस्ट कुछ नहीं है, वन लगाया, फोर का मल्टीप्लाई फाइव में किया, क्या आया? ट्वेंटी। क्या आया? ट्वेंटी। और नाइन का मल्टीप्लाई वन में किया नाइन, तो क्या आ गया ब्लैंक प्लेस पे? Twenty upon nine. Question three upon blank into multiply by seven equal to twenty one upon forty one. अब देखिए यहाँ पर कुछ नहीं है, मतलब वन आएगा। थ्री का मल्टीप्लाई सेवन में करेंगे ट्वेंटी वन, थ्री का मल्टीप्लाई सेवन में करेंगे ट्वेंटी वन। तो ये बताओ किसका मल्टीप्लाई हम वन में करें कि वही नंबर आ जाए, किसका मल्टीप्लाई हम वन में करें कि वही नंबर आ जाए। जब हम फाइव का मल्टीप्लाई वन में करते हैं तो फाइव ही तो आता है ना, तो इस ब्लैंक वाली प्लेस पे क्या आएगा? फोर्टी वन, क्योंकि फोर्टी वन का मल्टीप्लाई हम फोर्टी वन, फोर्टी वन का मल्टीप्लाई हम वन में करेंगे तो भी आंसर क्या आएगा? फोर्टी वन। तो इस तरीके से आप अपनी Exercise 4.3 के क्वेश्चन नंबर वन टू सॉल्व कर सकते हैं।
देखिए next question, two complete three upon eight multiply twelve. अब ये मिक्स्ड फ्रैक्शन है तो मिक्स्ड फ्रैक्शन को आपको किसमें चेंज करना होगा, इम्प्रॉपर में। तो two complete three upon eight को हमने मिक्स्ड से इम्प्रॉपर में चेंज किया। एट टू जा sixteen, sixteen plus three nineteen, nineteen upon eight. अब ये ट्वेल्व ऊपर है, इसको हम ऊपर ही लिख लेंगे, नाइनटीन अपॉन, अब क्या हो गया, nineteen multiply twelve upon eighteen. अब देखिए ये ट्वेल्व है, ये एट है, ये नाइनटीन है। अब आपको ट्वेल्व कोई ऐसी टेबल पता है जिसमें ट्वेल्व और एट आते हों, कोई ऐसी टेबल जिसमें एट भी आता हो और ट्वेल्व भी आता हो, तो कौन सी है, फोर। फोर की टेबल में एट भी आता है, ट्वेल्व भी आता है। तो हम क्या कर लेंगे, पहले इसको फोर से कैंसिल कर लेंगे। क्या कर लेंगे, फोर से कैंसिल। तो फोर से मैंने कैंसिल किया एट को, कितनी बार जाएगा, फोर टू ज़ा एट। और फोर से हमने ट्वेल्व को कैंसिल किया, कितनी बार जाएगा, थ्री बार। एक बात ध्यान रखनी है, नीचे हमने फोर से कैंसिल किया है, ऊपर भी हम फोर से ही कैंसिल करेंगे। तो फोर टू ज़ा एट और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। तो अब ये छोटा हो गया ना हमारा, हमें अब भी पहले क्या करना पड़ता, नाइन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करना पड़ता, अब हमें किससे करना पड़ेगा, ओनली थ्री से। तो नाइनटीन का मल्टीप्लाई थ्री में किया अपॉन ट्वेल्व, नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन, तो फिफ्टी सेवन अपॉन टू। अब हम फिफ्टी सेवन अपॉन टू को किसमें चेंज करेंगे, मिक्स्ड में, क्योंकि आंसर हमें किसमें लाना है, मिक्स्ड में। तो हमने इसको मिक्स्ड में चेंज किया तो क्या आएगा आंसर, टू से फिफ्टी सेवन को क्या आएगा, twenty eight one upon two, twenty eight complete one upon two. तो इस तरीके से हम पहले सिंप्लीफाई करेंगे। जिस टेबल में ये आ रहे हैं दोनों नंबर, उस टेबल से पहले इन नंबर्स को कैंसिल कर लेंगे और फिर आंसर ले आएंगे। तो अब आप अपनी Exercise 4 समझने से पहले हम समझेंगे मल्टीप्लिकेशन की कुछ प्रॉपर्टीज़ की। मल्टीप्लिकेशन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जैसे एडिशन की प्रॉपर्टीज़ होती है ना, इसी तरीके से मल्टीप्लिकेशन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो देखते हैं पहली प्रॉपर्टी, टू का मल्टीप्लाई थ्री में करें या थ्री का मल्टीप्लाई टू में करें, आंसर तो सेम ही आता है ना। टू थ्री जा भी सिक्स होते हैं और थ्री टू जा भी सिक्स होते हैं। अब हम फ्रैक्शन में बात कर लें तो टू अपॉन थ्री का मल्टीप्लाई मैंने वन अपॉन टू में किया, क्या आया answer, two upon six, means one upon three. Cut कर सकते हैं ना, इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म निकाल लेंगे। और वन अपॉन टू का मल्टीप्लाई टू अपॉन थ्री में करूं तो भी टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो भी आंसर क्या आया, one upon three. Means numbers को अगर हम आगे पीछे कर दें तो उनके मल्टीप्लिकेशन, उनके ऑर्डर को अगर हम चेंज कर दें, इसको पहले लिख दें इसको बाद में लिख दें, तो उनके मल्टीप्लिकेशन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, क्योंकि नंबर्स का मल्टीप्लाई टू का थ्री में करें या थ्री का टू में करें, आंसर तो सिक्स ही आना है ना। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी तो आपकी यह हो गई।
दूसरी प्रॉपर्टी ये है कि किसी भी फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई अगर हम वन में करेंगे, किसी भी फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई अगर हम वन में करेंगे तो आंसर क्या आएगा? फ्रैक्शन ही आएगा। जैसे टू का मल्टीप्लाई हमने वन में किया टू और नीचे कुछ नहीं है वन, टू थ्री का मल्टीप्लाई वन में किया थ्री, तो ये फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई हमने वन में किया तो वही आंसर आया। जैसे किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई अगर हम वन में करते हैं तो वही नंबर आंसर आता है। क्या है आपकी कि किसी भी फ्रैक्शन का अगर हम मल्टीप्लाई ज़ीरो में करते हैं, किसी भी फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई हम ज़ीरो में करते हैं तो आंसर क्या आएगा? ज़ीरो। ये आप मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज पहले पढ़ चुके हैं, एक बार इन्हें फ्रैक्शन में और देख लेते हैं कि हम किसी भी फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई ज़ीरो में करते हैं तो आंसर क्या आएगा? ज़ीरो। क्या आता है? ज़ीरो। देखते हैं Exercise 4.3 का क्वेश्चन नंबर फोर। थ्री का मल्टीप्लाई आपको किसमें करना है? Five complete four upon nine और इस ब्लैंक प्लेस को फिल करना है। तो देखिए कैसे करेंगे ऐसा क्वेश्चन। आपका question three multiply five complete upon five complete four upon nine. तो पहले आपका इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को हम किसमें चेंज कर लेंगे, वो मिक्स्ड फ्रैक्शन को किसमें चेंज कर लेंगे? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन को मैंने इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर लिया। क्या आएगा आंसर? नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और forty five plus four forty nine, forty nine upon four. आप प्रैक्टिस करेंगे बहुत जल्दी डायरेक्ट आंसर लिखने लगेंगे। ज़रूरी नहीं है कि पूरा आपको शो करके दिखाएं कि आप फाइव का मल्टीप्लाई फाइव, नाइन का मल्टीप्लाई फाइव में कर रहे हैं, फिर प्लस फोर कर रहे हैं। आप कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते। अब जब यहाँ पर ये बीच में लिखा हुआ है, बीच में लिखा होने का मतलब है ये न्यूमरेटर है। क्या है? न्यूमरेटर, डिनोमिनेटर नहीं है। तो डिनोमिनेटर नहीं है तो हमने वन मान लिया। अब क्या करेंगे, थ्री का मल्टीप्लाई फोर्टी नाइन में कर लेंगे और फोर का मल्टीप्लाई वन में कर लेंगे। तो थ्री का मल्टीप्लाई हम फोर्टी नाइन में करेंगे, answer one forty seven upon four. तो ब्लैंक प्लेस पे क्या आएगा, one forty seven upon four. अब आप ये देख रहे हैं कि मिक्स्ड फ्रैक्शन में है तो आपको इसको किस में चेंज करना पड़ेगा, मिक्स्ड फ्रैक्शन में। तो हम फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, हम फोर से वन फोर्टी सेवन को डिवाइड करेंगे। Three twelve two twenty seven. अब फोर से ट्वेंटी सेवन तो जाएगा नहीं, कितनी बार जाएगा, फोर सिक्स ज़ा twenty four, twenty four three remainder. तो क्या आएगा, थर्टी सिक्स बार कंप्लीट डिवाइड गया, फोर से हमने डिवाइड किया थ्री रिमाइंडर, तो आंसर क्या आया, thirty six complete three upon four. तो इस तरीके का आप ब्लैंक फिल कर सकते हैं। अब है next question. Next B part क्या है आपका, one complete three upon eleven into twenty seven equal to twenty seven Into blank, आपको यहाँ पर ब्लैंक प्लेस फिल करनी है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि मल्टीप्लिकेशन की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे टू का मल्टीप्लाई थ्री में करें या थ्री का मल्टीप्लाई टू में करें, आंसर क्या आएगा? सिक्स। इसी तरीके से इस फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन में करें या ट्वेंटी सेवन का मल्टीप्लाई हम इस फ्रैक्शन में करें तो आंसर तो सेम ही आएगा ना। तो इस ब्लैंक में क्या आएगा? One complete three upon eleven. क्या आएगा? One complete three upon eleven. Next आपका सी पार्ट भी इसी तरीके से है, two complete three upon seven multiply blank, one complete three upon thirteen multiply two complete three upon seven. वही वाला क्वेश्चन है, जस्ट आपको ऑर्डर चेंज करने से मल्टीप्लिकेशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर क्या आएगा? One complete three upon thirteen. Blank place पे क्या आएगा? One complete three upon thirteen. Next zero का मल्टीप्लाई किसी भी फ्रैक्शन में करते हैं, आंसर क्या आता है? जीरो। आंसर क्या आता है? जीरो। जैसे हमने ये सॉल्व, जैसे हमने ये सॉल्व किया फर्स्ट वाला क्वेश्चन, इसी तरीके से हम ई वाला सॉल्व कर लेंगे। कैसे करेंगे आपका question? Three complete three upon eleven multiply eleven और ब्लैंक आपको निकालना है। तो क्या पहले मिक्स्ड को किसमें चेंज करेंगे? इम्प्रॉपर में। तो क्या आएगा? इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, थर्टी थ्री में थ्री ऐड करेंगे, क्या आएगा answer? Thirty six. Thirty six upon eleven multiply by eleven. ठीक है, अब नीचे कुछ नहीं लगा है वन, तो क्या हो जाएगा? Thirty six multiply eleven upon eleven. अब हम क्या कर सकते हैं, ये ऊपर इलेवन मल्टीप्लाई में है, ये नीचे इलेवन डिवाइड में है, तो हम इलेवन से इलेवन को सिंप्लीफाई कर सकते हैं ना। इलेवन से इलेवन को कट करेंगे तो आंसर क्या आएगा? वन। क्या आएगा? वन। तो थर्टी सिक्स का वन में मल्टीप्लाई किया, आंसर आया थर्टी सिक्स। तो ब्लैंक प्लेस पे क्या आएगा? थर्टी सिक्स। तो इस तरीके से आप कोई भी अगर आप प्लेस आपको ब्लैंक दी है तो आप उसको फिल कर सकते हैं। टॉपिक है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। अब मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी भी फ्रैक्शन का या किसी भी नंबर का रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल का मतलब उल्टा। रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है? उल्टा। जैसे मैंने लिख दिया फोर, क्या लिख दिया? फोर। अब फोर लिखा हुआ है, अब मुझसे कोई पूछे कि फोर का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या है, मतलब रेसिप्रोकल क्या है इस नंबर का, तो कैसे निकालेंगे? फोर के नीचे न्यूमरेटर दिया है, डिनोमिनेटर नहीं है, डिनोमिनेटर को हमने मान लिया वन। क्या मान लिया? वन। जैसे कोई इंसान सीधा खड़ा है, कोई इंसान सीधा खड़ा है और हमने उसको उल्टा कर दिया, क्या कर दिया? उल्टा कर दिया, तो मतलब हमने उस सीधे इंसान का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कर दिया, उसको उल्टा कर दिया। इसी तरीके से फोर फोर अपॉन वन का उल्टा क्या होगा? वन अपॉन फोर, मतलब न्यूमरेटर की जगह पर डिनोमिनेटर आ जाएगा और डिनोमिनेटर की जगह पे न्यूमरेटर आ जाएगा। फोर कहाँ जाएगा? फोर न्यूमरेटर है या डिनोमिनेटर में आ जाएगा और वन डिनोमिनेटर है ऊपर न्यूमरेटर में आ जाएगा। तो किसी भी नंबर का या किसी भी फ्रैक्शन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालने का मतलब होता है उस नंबर का रेसिप्रोकल, उस नंबर का रेसिप्रोकल। जैसे मुझसे कहा जाए टू अपॉन नाइन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा बताइए sir? Nine upon two. Just numerator denominator बन जाएगा और डिनोमिनेटर न्यूमरेटर। सीधी बॉडी खड़ी है, हमने उसको उल्टा कर दिया, मतलब उसका हमने रेसिप्रोकल निकाल लिया। तो टू अपॉन नाइन का रेसिप्रोकल क्या होगा या टू अपॉन नाइन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा? Nine upon two. आपको four complete five upon nine का क्या निकालना है? रेसिप्रोकल। क्या निकालना है? रेसिप्रोकल। मिक्स्ड में है तो किसमें चेंज करेंगे पहले? इम्प्रॉपर में। तो आपको ध्यान रखनी है जहाँ भी पहले मिक्स्ड फ्रैक्शन दे रखे हैं उनको पहले आप इम्प्रॉपर में चेंज कीजिए, तब जाके हम उन फ्रैक्शंस को ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो फर्स्ट हम पहले इनको इम्प्रॉपर में चेंज करेंगे। तो फोर नाइन जा thirty six and thirty six में फाइव ऐड करेंगे फोर्टी वन, तो फोर्टी वन अपॉन नाइन। अब इसका मैं पूछूं मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा? मीन्स उल्टा, फोर्टी वन अपॉन नाइन का उल्टा क्या होगा? Nine upon forty one. तो रेसिप्रो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का मतलब समझ में आया कि किसी भी नंबर या किसी भी फ्रैक्शन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स कैसे निकाला जाता है। अब हम एक और क्वेश्चन देखेंगे। Blank multiply four upon nine equal to one. आपको ब्लैंक बताना है कि इस ब्लैंक प्लेस पर क्या आएगा, मल्टीप्लाई किया जाए उस ब्लैंक प्लेस को फोर अपॉन नाइन से मल्टीप्लाई किया जाए तो आंसर क्या आना चाहिए? वन। क्या आना चाहिए आंसर? वन। तो देखिए जैसे ये ऊपर ही ले लेते हैं हम, क्या है फोर्टी वन अपॉन नाइन का मल्टीप्लाई मैं उसके रेसिप्रोकल में करूं, फोर्टी वन अपॉन नाइन का मल्टीप्लाई मैं उसके रेसिप्रोकल में करूं, रेसिप्रोकल क्या है? नाइन अपॉन फोर्टी वन। तो क्या आएगा आंसर? नाइन से नाइन डिवाइड किया वन, फोर्टी वन से फोर्टी वन डिवाइड किया वन, तो आंसर क्या आया? वन। मीन्स किसी नंबर के कोई नंबर है और उसका हमने रेसिप्रोकल निकाला, उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकाला और नंबर को और उसके मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को आपस में मल्टीप्लाई किया, किया किया आपस में मल्टीप्लाई किया तो आंसर क्या आता है? वन। क्या आएगा? वन। जैसे एक सीधी बॉडी खड़ी है, एक उल्टी बॉडी खड़ी है, हमने सीधी बॉडी का मल्टीप्लाई उल्टी बॉडी में कर दिया तो आंसर क्या आएगा? वन। क्या आएगा? वन, क्योंकि फोर्टी फोर्टी वन से फोर्टी वन डिवाइड हो जाएगा, नाइन से नाइन और आंसर आया वन। तो इसी तरीके से यही ब्लैंक है आपका, ब्लैंक में आपको फिल करना है। इसी तरीके से इस ब्लैंक वाली प्लेस पे क्या आएगा?
ब्लैंक वाली प्लेस पे क्या आएगा? इस नंबर का रेसिप्रोकल, जो ये फ्रैक्शन है उसका रेसिप्रोकल। मीन्स जो फ्रैक्शन है और उसका रेसिप्रोकल, अगर हम उन दोनों नंबर्स का मल्टीप्लाई करते हैं तो हमेशा आंसर क्या आता है? वन। तो इस प्लेस पे क्या आएगा? नाइन अपॉन फोर। क्या आएगा? नाइन अपॉन फोर। तो इसी तरीके से आप अपनी exercise four point one, four point four solve कर सकते हैं। तो आज का आपका होमवर्क है Exercise 4.3 और Exercise 4.4। आपको सुंदर सुंदर राइटिंग में साफ तरीके से मेथड के साथ, ये नहीं कि बस जस्ट कर दिया, मेथड के साथ आपको दोनों एक्सरसाइज अपनी मैथ्स की नोटबुक में सॉल्व करनी है। हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे कि किस तरीके से फ्रैक्शंस का डिवाइड किया जाता है, डिवीजन ऑफ फ्रैक्शंस। तब तक के लिए बाय बाय।